विश्वास ऐसा पक्षी है, जो भोर के गहन अंधेरे में भी रोशनी देख लेता है. जीतने का जजबा हमेशा बनाए रखें, किस्मत भले न बदले पर वक्त जरूर बदलता है. जो लोग हमें जिन्दगी में सबसे ज्यादा चुनावती देते हैं, वही सबसे ज्यादा और सबसे अच्छा सिखाते हैं. जिन्दगी में इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन आगे है और कौन पीछे है. कभी कभी ये देखना जरूरी है कि हम किसके साथ हैं और कौन हमारे साथ है जो लोग मेहनत को विकल्प नहीं प्राथमिक्ता मानते हैं उन्हें पहले सफलता मिलती है आपका ज्यान तभी सार्थक है जब वह दूसरों में आत्म विश्वास जगा सके अपने समय का सबसे अधिक दुरूप्योग करने वाले ही समय के अभाव की शिकायत भी करते हैं जीत जीवन की खुशी है जब आप किसी की खुशी का कारण बनते हैं तो यह जीवन की सार्थकता है सफलता चाहिए तो खुद के प्रती निश्थावान रहे दूसरों के कहने पर अपने लक्षे से विचलित न हूँ वक्त और किस्मत पर कभी अभिमान नहीं करना चाहिए क्योंकि दोनों परिवर्तन शील हैं कोई भी उल्जन हमें तब तक परेशान करती है जब तक हम उसे सुलजाने का प्रयास नहीं करते आपके कारण आपसे हृदय से अपनत्व रखने वाला व्यक्ति यदि तनाव में है तो ध्यान रहे आपको किसी भी प्रकार का सुकून हासिल हो ही नहीं सकता दूसरों के अनुभव से लाब उठाना और अपनी सोच पर चलना बुद्धिमान होने की पहचान है श्रद्धा ज्यान देती है, विनमर्ता मान देती है और योग्यता स्थान देती है आप जितना बहतर महसूस करते हैं, जीवन उतना ही बहतर बनता जाता है लक्षे के प्रती जोश और अपने परिश्रम पर अटल विश्वास रखें, इनका फल सफलता ही है जीवन में व्यवस्थित और अनुशासित रहेंगे, तो समय की कमी नहीं रहेगी दयालुता वह भाशा है, जो बधिर सुन सकते हैं और द्रिश्टिहीन देख सकते हैं श्रम जिन्दगी को आसान बनाने में नहीं, खुद को मजबूत बनाने में लगाए जो मर्यादा में रहकर जीवन जीता है, उसकी कलपनाशीलता का विकास औरों से ज्यादा होता है वो नजर सबसे अच्छी होती है, जो खुद की कमीयों को देख सकती है इंसान की संपत्ती न दौलत है न धन है उसकी संपत्ती तो उसका हस्ता हुआ परिवार और संतुष्ट मन है ऐसे ही प्रेनादायक विचारों के लिए आपकी अपनी उत्तम विचार चैनल को लाइक शेयर वस सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा धन्यवाद